दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों उत्तर प्रदेश विशेष अध्ययन के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारी, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तथा उत्तर प्रदेश के अन्य आयोगों और भर्ती बोर्डों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के राज्य आधारित प्रश्नों के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारी। दोस्तों सबसे पहले उत्तर प्रदेश की अवस्थिति के बारे में जानते हैं। तो भूगर्भिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का भूभाग है। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। भूगर्भिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का भूभाग है और उत्तर प्रदेश के दक्षिण भाग में स्थित पठारी भाग जो है ये प्रायद्वीपीय भाग का ही अंग है। इसका निर्माण विंध्य क्रम की शैलों द्वारा प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ है। उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय विस्तार 23 डिग्री बावन मिनट से 31 डिग्री 28 मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य है। तो याद कर लीजिए, उत्तर प्रदेश का जो अक्षांशीय विस्तार है 23 डिग्री बावन मिनट से 31 डिग्री 28 मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य है और उत्तर प्रदेश का कुल अक्षांशीय विस्तार 7 डिग्री 36 मिनट है। अगर देशांतरी विस्तार की बात करें तो उत्तर प्रदेश का देशांतरी विस्तार 77 डिग्री 30 मिनट पूर्व से चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य है और प्रदेश का कुल देशांतरी विस्तार 7 डिग्री जो है 9 मिनट है। तो इस तरह से ये हमने उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति के बारे में जो तथ्य थे उनको जान लिया है। अब आइए दोस्तों जानते हैं उत्तर प्रदेश की सीमाओं के बारे में। तो उत्तर प्रदेश की जो सीमाएं हैं, यानी जो इसकी बाउंड्री लाइन है, ये केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली सहित कुल 9 राज्यों से लगी हुई हैं। तो याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश की जो सीमाएं हैं वो 8 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगी हुई हैं। उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले जो राज्य हैं उनको देखिए, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और उत्तराखंड। तो ये उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, ये याद रखिएगा। तो कुल 8 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से उत्तर प्रदेश की सीमाएं लगी हुई हैं। और दोस्तों दिल्ली जो केंद्र शासित प्रदेश है ये एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जिससे उत्तर प्रदेश की सीमा टच करती है और दिल्ली की सीमाएं उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर से लगी हुई हैं।
प्रदेश की पूर्वी सीमा जो है बिहार और झारखंड से लगी हुई है और प्रदेश की उत्तरी सीमा नेपाल के अतिरिक्त उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश से लगी हुई है। तो दोस्तों, भारत का एक पड़ोसी देश है नेपाल, उससे उत्तर प्रदेश की सीमा लगी हुई है। आइए मैप के आधार पर देखने का प्रयास करते हैं उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती राज्यों के बारे में। तो यहाँ पर हम इस मैप की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, सबसे पहले आइए जानते हैं जो उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य हैं, इसमें सबसे पहले हिमाचल प्रदेश है जो सहारनपुर जनपद को टच करता है। उत्तराखंड के सीमावर्ती जिले सात हैं, इसमें सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत हैं। ये उत्तराखंड से जो है लगे हुए उत्तर प्रदेश के ज़िले हैं। इसके अलावा दोस्तों आप जान लीजिए बिहार से देखिए हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, उसके बाद बिहार। बिहार से जो लगे हुए ज़िले हैं, सात ज़िले हैं उत्तर प्रदेश के, उसमें महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र हैं। इसके अलावा आप देखिए झारखंड, झारखंड से केवल उत्तर प्रदेश का एक ज़िला सोनभद्र टच करता है। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ से केवल एक जनपद सोनभद्र टच करता है। मध्य प्रदेश से कुल ग्यारह ज़िले आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र ये मध्य प्रदेश से टच करने वाले ज़िले हैं। इसके अलावा आप देखिए राजस्थान से उत्तर प्रदेश के दो ज़िले मथुरा और आगरा। हरियाणा से कुल छः ज़िले हैं जो सीमा बनाते हैं, जैसे सहारनपुर, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और मथुरा। और इसके अलावा आप जान लीजिए दिल्ली जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, दो ज़िले गौतम बुद्ध नगर और गाज़ियाबाद जो है सीमा बनाते हैं या टच करते हैं। इसके अलावा कुछ अन्य तथ्य जान लीजिए दोस्तों, नेपाल जो है वो भारत का पड़ोसी देश है और नेपाल के साथ उत्तर प्रदेश के कुल सात ज़िले सीमा बनाते हैं, जिनमें पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज हैं। दोस्तों सहारनपुर ज़िले के सीमावर्ती राज्य तीन हैं, कौन-कौन? हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। सोनभद्र ज़िले के सीमावर्ती राज्य बहुत हैं, चार राज्य हैं, इनमें बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश राज्य से तीन तरफ से घिरा हुआ जिला अपना कौन सा है? ललितपुर जनपद है।
उत्तर प्रदेश से लगा सबसे लंबी सीमा वाला राज्य ये मध्य प्रदेश है और जिलों की संख्या के आधार पर देखें तो मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश के कुल 11 जिले सीमा बनाते हैं या टच करते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य कौन सा है? वो हिमाचल प्रदेश है, जो कि सहारनपुर से सीमा बनाता है। दोस्तों, और भी महत्वपूर्ण तथ्यों पर आते हैं। उत्तर प्रदेश की जो पश्चिमी सीमाएं हैं, देखिए हरियाणा, राजस्थान और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगी हुई हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। उत्तर प्रदेश की जो पश्चिमी सीमाएं हैं हरियाणा से, राजस्थान से और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगे हैं। दक्षिणी सीमाएं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को स्पर्श करती हैं। अभी अभी आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी सीमा मध्य प्रदेश से स्पर्श करती है और न्यूनतम सीमा रेखा स्पर्श करने वाला राज्य हिमाचल प्रदेश है, जो कि उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जनपद से मिला हुआ है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला सहारनपुर है जिसकी सीमा हिमाचल प्रदेश से लगती है। इसके अलावा इस जिले की सीमा हरियाणा और उत्तराखंड से भी लगी हुई है। तो सहारनपुर जनपद जो है दोस्तों हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश से सीमा बनाता है। उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक 11 जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? ये मध्य प्रदेश है। सर्वाधिक चार प्रदेशों को स्पर्श करने वाला उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला सोनभद्र है और ये मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार राज्य को स्पर्श करता है। एक और महत्वपूर्ण तथ्य, उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला एकमात्र विदेशी राष्ट्र नेपाल है। और नेपाल के सीमावर्ती जिले कौन-कौन से हैं? तो अभी आपने पढ़ा है पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। ये जो है नेपाल से सीमा बनाने वाले उत्तर प्रदेश के जनपद हैं। दोस्तों, प्रदेश के सबसे कम जिले यानी एकमात्र झांसी को स्पर्श करने वाला जिला ललितपुर है। मध्य प्रदेश से तीन तरफ से घिरा जिला ललितपुर है। यहाँ पर चार्ट में आप समझिए कि विभिन्न राज्यों से लगे उत्तर प्रदेश के जो जिले हैं, हिमाचल प्रदेश से सहारनपुर स्पर्श करता है। हरियाणा से जो सटे हुए जिले हैं सहारनपुर, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और मथुरा। राजस्थान से केवल दो जिले मथुरा और आगरा टच करते हैं। मध्य प्रदेश से कुल 11 जिले सोनभद्र, मिर्जापुर, प्रयागराज, चित्रकूट, बांदा, महोबा, झांसी, ललितपुर, आगरा, इटावा और जालौन। इसी तरह छत्तीसगढ़ से एक राज्य, एक जनपद सोनभद्र, झारखंड राज्य से सोनभद्र, बिहार से जो है महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। इसी तरह उत्तराखंड राज्य से जो है प्रदेश के अपने सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत जनपद और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली, इससे उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर जिले टच करते हैं।
तो ये आपने चार्ट के माध्यम से ये जानकारी पढ़ी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जो कुल जियोग्राफिकल एरिया या भौगोलिक क्षेत्रफल है, ये दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल यानी बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के लगभग सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत के बराबर है। पूर्व से पश्चिम तक इसकी लंबाई 650 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण तक चौड़ाई 240 किलोमीटर है। तो याद कर लीजिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी पश्चिमी विस्तार है ये 650 किलोमीटर और उत्तरी दक्षिणी विस्तार कम है 240 किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। उत्तर प्रदेश से अधिक क्षेत्रफल वाले राज्य कौन-कौन से हैं? तो सबसे बड़ा राज्य जो है भारत का राजस्थान क्षेत्रफल में, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र और चौथे पे अपना उत्तर प्रदेश है क्षेत्रफल के आधार पर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जो वर्तमान भौगोलिक स्वरूप है ये 9 नवंबर सन 2000 को अस्तित्व में आया। कैसे? तो आप जान लीजिए 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 पर्वतीय जिले जो कि उत्तरी भाग में स्थित थे, इनको काटकर उत्तरांचल अब उत्तराखंड राज्य का निर्माण किया गया है। उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले चार जिले कौन से हैं? तो सबसे बड़ा जिला उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी 7680 वर्ग किलोमीटर, दूसरे स्थान पर सोनभद्र 6788 वर्ग किलोमीटर, हरदोई तीसरे स्थान पर पाँच हज़ार नौ सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर और सीतापुर चौथे स्थान पर पाँच हज़ार सात सौ तिरालीस किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश के सबसे कम क्षेत्रफल वाले जिले जो हैं हापुड़ 660 वर्ग किलोमीटर, भदोही या संत रविदास नगर 1015 वर्ग किलोमीटर, गाजियाबाद 1034 वर्ग किलोमीटर और शामली जो है ये आपका जो है एक हज़ार एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच आठ वर्ग किलोमीटर है। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश का सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला हापुड़ है, मात्र 660 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। अगर हम प्रदेश के सबसे पूर्वी और पश्चिमी जिलों की बात करें तो प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया और सबसे पश्चिमी जिला शामली है। उत्तर प्रदेश के सबसे उत्तरी और दक्षिणी जिलों में तो उत्तरी जिला सहारनपुर और दक्षिणी सोनभद्र है और एनसीआर यानी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में शामिल उत्तर प्रदेश के कुल आठ जिले हैं गाजियाबाद, हापुड़, मेरठ, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर, शामली और बागपत। और दोस्तों एनसीआर में उत्तर प्रदेश का कुल चौदह हज़ार आठ सौ छब्बीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र शामिल है।
अब उत्तर प्रदेश के भौतिक विभागों की बात कर लें तो दोस्तों उत्तराखंड के गठन से पूर्व राज्य के तीन भूभाग थे, पर्वतीय क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र और दक्षिण का पठारी क्षेत्र। लेकिन उत्तराखंड के गठन के बाद पूरा पर्वतीय क्षेत्र उत्तर प्रदेश से अलग हो गया है और अब इस पर्वतीय क्षेत्र से लगा हुआ भाबर तराई क्षेत्र उत्तर प्रदेश में बचा हुआ है। उत्तर प्रदेश को वर्तमान में तीन मुख्य प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है। <clears throat> भाबर और तराई का प्रदेश, गंगा यमुना का मैदान और दक्षिण का पठारी प्रदेश। भाबर के तराई प्रदेश के बारे में जानते हैं तो दोस्तों पश्चिम में सहारनपुर से लेकर पूर्व में देवरिया और कुशीनगर यानी पडरौना तक एक पतली सी पट्टी भाबर और तराई कहलाती है। भाबर क्षेत्र में नदियां लुप्त हो जाती हैं जो तराई क्षेत्र में फिर से प्रकट होती हैं। भाबर क्षेत्र में जलोढ़ पंख और जलोढ़ शंकु जैसी नदी से निर्मित स्थलाकृतियां बनती हैं। और आप जान लीजिए कि भाबर क्षेत्र वह पर्वतीय भूभाग है जो कंकड़ पत्थरों से निर्मित है। और दोस्तों आप जान लीजिए इस क्षेत्र का विस्तार जो है ये उत्तर प्रदेश के बिजनौर, सहारनपुर, पीलीभीत, शाहजहांपुर और लखीमपुर खीरी जिलों में है। पश्चिम में ये क्षेत्र लगभग चौंतीस किलोमीटर लंबा है, लेकिन पूर्व की ओर बढ़ने के साथ ये संकरा होता जाता है। तराई क्षेत्र भाबर के दक्षिण में दलदली और गाद मिट्टी वाला क्षेत्र है जो कि महीन अवसादों से निर्मित है। दोस्तों घने जंगल और लंबे हाथी घासों से ढका हुआ तराई क्षेत्र कभी 80 से 90 किलोमीटर तक चौड़ा था और इसके अंतर्गत जो जनपद आते थे सहारनपुर, बिजनौर, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी और बहराइच, गोंडा बस्ती, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया और कुशीनगर के भाग आते थे। लेकिन कुछ वर्षों में भूमि सुधार के कार्यों के कारण इसकी चौड़ाई कुछ कम हो गई है, जिससे कि इसका काफ़ी भाग उपजाऊ भूमि के रूप में किसानों को प्राप्त हो गया है। और अब यहाँ गन्ना, गेहूँ और धान की फसलें रिकॉर्ड पैदावार दे रही हैं और अनेक जगहों पर जूट की भी अच्छी खेती हो रही है। तो ये तराई क्षेत्र के बारे में था। देखिए, प्रदेश के ऊंचाई वाले भागों में मिलने वाली प्राचीनतम जलोढ़ मिट्टी को राढ़ के नाम से जाना जाता है। भाबर क्षेत्र और दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र को छोड़कर पूरा प्रदेश जो है अपना उत्तर प्रदेश नदियों द्वारा बाढ़ के द्वारा लाई गई काप या जलोढ़ मृदा से बना है। और ये जो नदियों द्वारा लाई गई मृदा है, इसमें देखिए गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी प्रदेश जो हैं उसमें तीन उप विभाग हैं। गंगा यमुना का ऊपरी मैदान, गंगा का मध्य मैदानी प्रदेश और गंगा का पूर्वी मैदान। गंगा यमुना के ऊपरी मैदान का विस्तार लगभग 500 किलोमीटर लंबी और 80 किलोमीटर चौड़ी पट्टी के रूप में है।
गंगा यमुना के मध्य मैदानी प्रदेश का विस्तार उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, बिजनौर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, मथुरा, आगरा, मैनपुरी, एटा, बदायूं, मुरादाबाद और बरेली जिलों में मिलता है। और गंगा के पूर्वी मैदान का विस्तार उत्तर प्रदेश के वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, बलिया, मिर्जापुर, सोनभद्र और भदोही में है। दोस्तों, गंगा यमुना के मैदान का निर्माण कांप यानी जलोढ़ मृदा से हुआ है और गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी प्रदेश की समुद्र तल से औसत ऊंचाई 300 मीटर है। इस विस्तृत मैदानी प्रदेश का निर्माण अभिनूतन और अतिनूतन युग में नदी घाटी में अवसादीकरण से हुआ है और इस विस्तृत मैदानी प्रदेश का ढाल पश्चिमांचल में उत्तर से दक्षिण की ओर और पूर्वांचल में पश्चिमोत्तर से दक्षिण पूर्व की ओर है। एक और प्राकृतिक विभाजन जो दक्षिण के पठारी क्षेत्र का किया गया है, उसमें उत्तर प्रदेश में जो पठारी प्रदेश है उसका कुल क्षेत्रफल पैंतालीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर है। दक्षिण पठारी प्रदेश के अंतर्गत बुंदेलखंड और बघेलखंड के भूभाग आते हैं। और दोस्तों, ये क्षेत्र दक्कन के पठार का ही प्रसरण है या भाग है और इस भूभाग की उत्तरी सीमा यमुना और गंगा नदी द्वारा निर्धारित है और दक्षिणी सीमा विंध्य पर्वत से निर्धारित होती है। इसके पूर्व में केन नदी और पश्चिम में बेतवा और पाहुज नदियाँ इसकी सीमा का निर्धारण करती हैं। दोस्तों, इसके अंतर्गत झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, ललितपुर और बांदा जिले, प्रयागराज जिले की मेजा और करछना तहसीलें, गंगा के दक्षिण में पड़ने वाला मिर्जापुर का हिस्सा और चंदौली जिले की चकिया तहसील आती है। इस पठारी क्षेत्र की सामान्य ऊंचाई 300 मीटर के आसपास है और कुछ स्थानों पर ये ऊंचाई 450 मीटर से भी अधिक है। मिर्जापुर, सोनभद्र के जिले कुछ स्थानों पर कैमूर और सोनाकर की पहाड़ियां लगभग 600 मीटर तक ऊंची हैं। बुंदेलखंड जो कि एक उपेक्षित क्षेत्र रहा है, बुंदेलखंड का निर्माण उत्तर प्रदेश के दक्षिणी उच्च प्रदेश में विंध्यकाल की प्राचीनतम नीच चट्टानों द्वारा और निम्न प्रदेशों में नदियों द्वारा निक्षेपित मिट्टी से हुआ है। बुंदेलखंड के पश्चिमी भाग में काली मृदा या रेगुर का विस्तार है, जो मालवा पठार का विस्तार है। कैमूर श्रृंखला बुंदेलखंड से लगी हुई है। इसकी रचना विंध्य शैलों से हुई है। बुंदेलखंड में चलास नामक घास, याद रखिएगा, बुंदेलखंड में चलास नामक घास बहुतायत में पाई जाती है। बघेलखंड क्षेत्र में शंक्वाकार टीले बहुतायत से मिलते हैं और बघेलखंड क्षेत्र की प्रमुख नदी सोन नदी है। बघेलखंड के उत्तर और दक्षिण में क्रमशः सोनपुर और रामगढ़ की पहाड़ियां हैं। दक्षिण पठारी प्रदेश की औसत ऊंचाई 300 मीटर है और दक्षिण पठारी प्रदेश का ढाल दक्षिण से उत्तर की ओर है। दक्षिण पठारी प्रदेश की मुख्य नदियां चंबल, बेतवा, केन, सोन और टोंस है।
दोस्तों, एक और तथ्य जान लीजिए कि जो बघेलखंड क्षेत्र है ये कम वर्षा के कारण पठारी क्षेत्र में वृक्ष और वनस्पतियाँ छोटी-छोटी होती हैं और यहाँ की मुख्य फसलें ज्वार, तिलहन, चना और गेहूं हैं, क्योंकि यहाँ पर वर्षा कम होती है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो उत्तर प्रदेश राज्य विशेष अध्ययन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारी, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के उत्तर प्रदेश विशेष अध्ययन यानी UP Special खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। दोस्तों, आप इन तथ्यों को तैयार कर लीजिएगा ताकि परीक्षाओं में जब ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप उनको सही-सही अटेम्प्ट कर सकें। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।